तो मैंने उन से कहा कि मैं आपसे दो मिनिट बात कर सकता हूँ तो बोले जरूर कीजिए उन्होंने जरा भी मतलब कुछ ऐसा नहीं दिखाया कि मैं जल्दी में हूँ या नई अभी नई बात में आईएगा तो उन्होंने मेरी सारी ट्वेरिस का आंसर किया मैंने जो जो पुछा college की affiliation के बारे में सारा होने के बाद फिर मैंने उनको thank you बोला तो वो बलते हैं उसके बाद उन्होंने अपना introduction दिया बोले मैं भी college का father हूँ लेकिन मेरा transfer हो गया है और मैं अभी B.A. college टेलको में जा रहा हूँ यहां दूसरे father आएंगे तो इस बात ने मुझे बहुत परभावित किया last five years से मैं यहां लगातार आ रहा हूँ जब बड़ी बेटी का admission हो गया तो मैं हर visit में महिने में एक शक्कर मेरा जरूर लगता है या बेटी को लेने आता हूँ या drop करने आता हूँ तो हर visit में यहां कुछ ना कुछ development दिखती है कभी मैदान बन रहा है, मिट्टी डाल रहा है पोल लग रहे हैं, गैलरी बन रही है यह MBA block बन रहा है कची रोड थी, पक्की रोड बन रही है तो खुशी होती है देख करके और यह जो हमारा impact of urban wilderness है देखता हूँ उसके साथ इन लोग सामंजस से बना के चल रहे है ज्यादा कुछ प्रकृती से छेड़ चाड़ नहीं करके बहुत अच्छे तरीके से develop कर रहे है तो यहां पर एक extra curricular activities होती है Saturday को तो हम लग तो इस तरह की activities हमारे जमाने में थे नहीं मैं cooperative college का student रहा हूँ तो मैं बेटी से पूछता था Saturday को फोन करके वो होस्टल में रहती थी बेटा आज क्या हुआ तो बता दी थी अज फेस फेंडिंग हुआ आज कुछ event था उसकी तियारी कर रहे है आज dance practice किये एक दिन बोली कि soft skill की class होई गया तो मुझे बड़ा अस्चार हुआ मैंने पूछा कि कौन सर क्लास ले रहे थे बोले एक्सलराई से कोई आये थे तो यह बातें बहुत प्रभावित करती है बच्चों से मेरा request है कि यह सब चीजों को सीखिए आज की जिंदिगी में आगई यह बहुत काम आने वाली है क्योंकि हमारे पास इन सब skills की कमी है हम जब किसी बात को रखते हैं तो अग्रेसिव हो जाते हैं थोड़े से argument ऐसे ढंक से करते हैं कि उसका थोड़ा सा negative effect आता है तो अगर आप यह चीज़े सीख लेंगे तो वही बात बहुत अच्छे तरीके से बोल पाएंगे दूसरी चीज़ है कि एक्सलराई में यहां के बच्चों को जाने का अफसर मिलता है जो वहाँ सेमिनार होते हैं वो बड़े आज के जोलन्त मुद्दे हैं वो चाहे micro economy हो white revolution हो या आज के संदर्ब में मीडिया का रोल यह सारी चीज़े आपको आज के जो हालात है उससे अवगत कराती हैं तो मैं बेटी से कभी कभी पूछता था कि आपको कुछ समझ में आया तो बोलती थी हाँ थोड़ा बच्चा तो ऐसे भी बोलता है हाँ थोड़ा समझ में है कार्परेट के डिगज लोग है एक्सलराई के स्टूडेंट है उनके साथ बैठ करके आप इस तरह की समस्याओं या सेमिनार को अटेंड कर रहे हैं तो यह अपर्चुनिटी है मैं बच्चों से भी रिक्वेस्ट करूंगा पेरेंट से भी कि और भी लोगों की यहां लाएं और अड्शन कराएं यह सारी चीज़ें यहां से ही मिल सकती है और जमशेदपुर में किसी कॉलेग में नहीं है और एक चीज मैं बोलना जाओंगा कि तो यहां से जब मेरी बेटी गई पूने BIMM में उसमें एडमिशन लिया तो तब पता चला कि उसमें क्या मतलब improvement होई है उसका विकास कैसा हुआ, personality development कैसी होई है First day orientation में उसने participate किया करीब 700 लोगों की gatherings थी, students और parents की उसमें उसमें first day participate किया तो वहां मुझे बहुत proud feel हुआ कि लगा कि नहीं मैंने XIT में admission करवा कि कोई गलती नहीं की थी और दूसरी चीज़, जब मैं fees देने के लिए IDBI bank गया तो वहां cash counter पे एक लड़की बैठी थी उसको जैसे मैंने fee book दे, तो मेरी तरफ उसके आँखों में एक चमक आ गई, वह मेरी तरफ देखी और मुस्कराई, अब मुझे लगा कि यह मुझे कैसे जानती है, यह कौन है, यह क्यों मुस्कराई, नैचरली इस तरह के सवाल आते हैं, मैं क्यों नहीं जान रहा हूं, तभी वह बोली कि मैं भी एक्साइटी की ही स्टूडेंट हूं, तो जो पहला बाच था, 2003 या कब स्टार्ड हुआ था, बोली मैं पहले बाच की स्टूडेंट हूं, तो बोली उस समय जो नया इस्टिशुशन जब चलता है, बहुत सारी समस्या हैं रहती हैं, तो वह सब बोलने लगी, मैंने बोला कि आप अभी जाईए, और कॉलेज विजिट करके आईए, आपको खुशी होगी, कि आज वो कॉलेज बहुत अच्छे दंग से चल रहा, उसका इंफ्रास्ट्रक्ट्चर देख करके आईए, तो ये सारी बाते कॉलेज के हक में हैं, और ये जो आज का इम्पेक्ट आप अर्बन विल्डरनेस, ये सारी चीजे हम लोगों को भी नहीं पता होती, जैसे लाश्ट इयर चेंज एंड ट्रांस्वर्मेशन थी, तो ये यहां से आने के पाद हम लोग भी थोड़ा थोड़ा जानने की कोशिस करते हैं, कि ये क्या है, तो मैंने भी थ उस पर नोटिस नहीं करते हैं, ये ऐसा एक शहरी इलाका है, जहां ना विकास हुआ है, ना खेतिबाड़ी होती है, तो अभी ये न्यू अर्बनिजम का यही एक टॉबिक है, कि हम शहर में ही नेचर को एक्सपिरियंस करवाएं, ये जगरुकता पैदा करता है, कि अर्बन स्पेस को दूसरे लिविंग बींग के साथ कैशे शेयर करें, ये बायो डैवर्सिटी का समावेश है, एक बड़ी रेंज इस लोकल स्पिसीज, उसमें एनिमल्स भी है, प्लांट्स भी है, उनको अर्बन स्पेस में शेयर करने की जगा होनी चाहिए, नहीं तो क्या होता है कि हम उनके इलाके में जा रहे हैं, तो वो हमारे इलाके में आ रहे हैं, या तो लुक्त हो रहे हैं, जिस तरह की शहर की कंडिशन है, तो ये आज की समय की जरूरत है, इसका बेस्ट एक्जमपल है हमारा जमशेदपूर, 2007 में जब शहर बसा था, आज तक काटा स्टील सारे शहरों में ये चीज नहीं है, तो ये है कुछ बातें जो बच्चों को सीखना चाहिए, और हमें कोशिश करनी चाहिए कि जो भी लोकल प्लांट्स है, स्पीसीज है, उनको भी अपने साथ फलने पुलने का मौका दे, अनिता है कि होता है जैसे अब कहीं पर तलाब है, कुछ है, हमने वहां कभजा कर लिया, वहां हमने कुछ डेवलेप्में बिल्डिंग बना दी तलाब हो, तो इसका बेस्ट एक्जामपल है मच्चर हो हमारे घरों में आ गए, पहले वहीं रहते थे, तो ऐसे दुनिया में बहुत सारे शहर देखे गए हैं, जहां पसु पक् करके चलना होगा, तो इतना ही कहां कि मैं समाप्ति करता हूं, मुझे आफसर गिया गया, इसके लिए मैं रेविदेंट फादर प्रिंस्पल और डीन सर का फिर से धन्यवाद देता हूं.